Hello friends, competition community में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं madhyapradesh में जलवायु के संदर्भ में। देखिए, जब भी हम बात करते हैं जलवायु की, तो जलवायु का वास्तविक अर्थ क्या होता है और मौसम, जलवायु दोनों में क्या अंतर है, आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। देखिए, जलवायु जो है वो एक बहुत ही लंबे समय की की बात होती है, मतलब बहुत लंबे समय तक एक स्थान का मौसम किस प्रकार का बना रहता है। जैसे कि हमने देखा है कि कभी-कभी जो हमारी ऋतुएं होती हैं, जैसे कि अगर आप अंतर समझेंगे, देखिए पहली एक चीज़ हो गई मौसम, दूसरी चीज़ हो गई ऋतु और तीसरी चीज़ हो गई जलवायु। अब अगर हम गौर से देखते हैं, कभी-कभी होता क्या है कि हम देखते हैं कि बारिश हो रही है और बारिश के साथ ही साथ में थोड़ी देर बाद में वहाँ पे आपको धूप देखने को मिलती है। तो बारिश के जस्ट बाद में धूप देखने को मिलती है तो हम कहते हैं मौसम बदला है। हम ये नहीं बोलते कि ऋतु बदल गई या जलवायु बदल गई। तो क्या बदलता है उस समय में? मौसम। मतलब मौसम जो है वो कम समय के लिए होता है, क्षणिक होता है। बात कर ले ऋतुओं की, तो ऋतुएं जो है, ऋतु जो है वह मुख्यतः तीन प्रकार की होती हैं। और अगर आप ऐसे देखेंगे सामान्यतः, तो सामान्यतः आपको छः से आठ प्रकार की ऋतुएं भी देखने को मिल सकती हैं अलग-अलग स्थानों पे। तीन ऋतु कौन-कौन सी हम सबसे ज्यादा जानते हैं? पहली जो होती है वो होती है ग्रीष्म ऋतु, दूसरी होती है शरद ऋतु और तीसरी होती है हमारी शीत ऋतु या फिर शरद ऋतु, और तीसरी होती है हमारी बरसात या वर्षा ऋतु। जलवायु की हम बात करते हैं तो जलवायु एक विशेष क्षेत्र में होने वाला बहुत ही समय का एक परिवर्तन होता है, मतलब बहुत ज़्यादा समय से, जैसे कि करोड़ों लाखों साल से उस क्षेत्र में किस प्रकार का मौसम है, किस प्रकार की ऋतुएं आती जाती हैं, उस आधार पर, वर्षा के आधार पर, तापमान के आधार पर जब अनुपात निकाला जाए तब जलवायु निर्मित होती है। जलवायु के बारे में पता चलता है कि इस क्षेत्र की जलवायु किस प्रकार की है। madhyapradesh ki jalvayu की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश की जलवायु जो है वो उष्ण कटिबंधी और मानसूनी जलवायु है। जलवायु की परिभाषा देखते हैं, किसी भी क्षेत्र में लंबे समय तक पाई जाने वाली ताप, वर्षा, आर्द्रता आदि की मात्रा तथा वायु की गति का औसत रूप में पाया जाना वहां की जलवायु कहलाती है या वहां की जलवायु कहलाता है। सिंपल सी बात है कि किसी भी एक क्षेत्र में लंबे समय तक जब वर्षा, आर्द्रता, तापमान और वायु की गति सभी का औसत अनुपात निकाला जाता है तो वो जलवायु कहलाता है। मानसून, मानसून शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा के मौसम शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है मौसम तथा ऋतुओं के अनुसार पवनों की दिशा में उत्क्रमण हो जाना। जलवायु का निर्धारण करने वाले कारकों को देखते हैं, मतलब ऐसे कौन से कारक हैं जिससे आपको पता चलेगा कि इस क्षेत्र की जलवायु किस प्रकार की है। देखिए, मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल ये एक क्षेत्र है, और इस क्षेत्र में हमको जलवायु पता करनी है। आज मान लीजिए आज पहला दिन है और यहाँ पे ठंड है, और दूसरा दिन आया यहाँ पे ठंड है, और ऐसे चलते चलते यहाँ पर लगभग 70 से 80 दिन पूरे केवल ठंड के दिन होते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं कि फिर से 60 से 70-80 दिन फिर से यहाँ पे गर्मी के दिन आ जाते हैं, फिर बरसात के दिन आ जाते हैं, मतलब एक सामान्य जलवायु यहाँ पर है। लेकिन वहीं पे अगर 365 दिनों में से लगभग 300 दिन या फिर 280 दिन यहाँ पर केवल ठंड रहती है तो यहाँ की जलवायु शीत जलवायु, ठंडी जलवायु होगी, अत्यधिक ठंडी जलवायु होगी। तो ऐसे जलवायु का निर्धारण होता है। जलवायु को निर्धारित करने वाले तत्व कौन-कौन से होते हैं? पहला जो होता है तापमान, जो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लियर होना चाहिए कि तापमान की स्थिति के कारण जलवायु को निर्धारित किया जाता है। इसके अलावा होता है भौगोलिक स्थिति। भौगोलिक स्थिति से कैसे संबंधित है, देखिए जब हम भौगोलिक स्थिति की बात करते हैं तो आपको पता है ये सूरज है और सूरज के चक्कर लगा रही है हमारी पृथ्वी, और पृथ्वी का जो नॉर्थ पोल है और जो साउथ पोल है, इन दोनों पोल्स में ठंड बहुत ज़्यादा होती है। क्यों होती है, सीधा संबंध क्यों है? देखिए ये सूरज जो है ना, ये इतना छोटा नहीं है बल्कि पृथ्वी से बहुत बड़ा है, पर मैं सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश कर रही हूँ। सूरज की जो किरणें हैं वो पृथ्वी पर जब डायरेक्ट पड़ती हैं, इस तरफ में डायरेक्ट आती हैं, तो ये वाला भाग जो रहता है ये गर्म भाग होता है। तो यहाँ की जलवायु जो है वो ग्रीष्मकालीन जलवायु अपने आप ही हो जाएगी, क्योंकि यहाँ की जो जलवायु है वो सूरज की सीधी किरणें आ रही हैं, इस कारण से ग्रीष्मकालीन हो जाएगी। वहीं सूरज की हल्की तिरछी किरणें जो है वो इस तरफ में जाएंगी, परंतु ये वाला जो हिस्सा है एकदम नॉर्थ पोल और एकदम जो साउथ पोल है, यहाँ पर सूरज की किरणें नहीं पहुंच पाती, यहाँ से टकरा जाती हैं और इस कारण से ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पे शीत ऋतु सर्वाधिक रहती है और यहाँ की जलवायु ठंडी जलवायु है। तो हमने देख लिया तापमान की स्थिति और भौगोलिक स्थिति दोनों चीज़ों को। तो देखिए कोई भी अगर जो क्षेत्र है वो अगर यहाँ है तो उसकी जलवायु अपने आप हो गई ठंडी जलवायु, और अगर यहाँ पे बीच में है तो उसकी जलवायु हो सकता है कि उष्णकटिबंधीय हो या फिर ग्रीष्म जलवायु हो, इस टाइप से। वर्षा का समय और मात्रा, वर्षा का समय आर्द्रता को तय करता है, इस कारण से। हवा की गति और औसत अवस्था, देखिए हवा की गति हवा से ही वर्षा होती है, आपने पढ़ा होगा जब भी आप जलवायु पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि हवा के कारण ही वर्षा होती है। तो इस आधार पे ये भी चीजें बिल्कुल सही हैं। जलवायु को निर्धारण करने वाले तत्व ये हो गया। फिर हम देखते हैं जलवायु को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से होते हैं। किसी क्षेत्र की शीतकालीन जलवायु है, अब इस जलवायु को कौन-कौन से तत्व प्रभावित करेंगे? पहला है समुद्र तल से दूरी, ठीक है। भूमध्य रेखा से दूरी, भूमध्य रेखा से कितनी दूरी, क्योंकि भूमध्य रेखा जो है वहां पर सूरज की किरणें एकदम सीधे मध्य में पड़ती हैं। कर्क रेखा से दूरी, कर्क रेखा क्योंकि ऊपर हम देखते हैं साढ़े तेईस डिग्री पर है, पर्वतों की स्थिति, अक्षांशीय स्थिति, जल एवं स्थल का वितरण और वर्षा की मात्रा जो है वह हमारी जलवायु को प्रभावित करने वाले तत्व कहलाते हैं। madhyapradesh ki jalvayu। madhyapradesh ki jalvayu को चार भागों में बांटा गया है। पहला हो जाता है हमारा उत्तर का मैदान, दूसरा हो जाता है malwa ka pathar, तीसरा हो जाता है विंध्य की पहाड़ी और चौथा है नर्मदा सोन घाटी। देखिए मध्य प्रदेश का जो क्षेत्र है ना, अगर आप मध्य प्रदेश को गौर से देखा होगा आपने अभी कोई भी वीडियो में, अब एक एक भाग को हम लेके चलते हैं। पहला जो आता है वो है उत्तर का मैदान। उत्तर के मैदान में इसमें बुंदेलखंड, मध्य भारत का पठार और रीवा पन्ना का पठार आता है। देखो बुंदेलखंड, मध्य भारत का पठार और रीवा पन्ना का पठार का मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा बुंदेलखंड का क्षेत्र है ऊपर वाला, अर्थात ये वाला जो क्षेत्र है ये बुंदेलखंड है, तो ये वाला हिस्सा हो गया। रीवा पन्ना का पठार मतलब रीवा, सीधी, सिंगरौली, सतना, ये चार जिले आ गए। रीवा पन्ना का पठार कंप्लीट हो गया। उसके बाद इन्होंने बोला था कि मध्य भारत का पठार मतलब मध्य भारत का ये वाला जो पठार का हिस्सा है ये भी यहाँ पर कंप्लीट हो गया, जो कि भिंड मुरैना जिलों के साथ आता है, जहाँ पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, तो ये क्षेत्र भी संपन्न हो गया। फिर बात कर लेते हैं बुंदेलखंड, मध्य भारत का पठार, रीवा पन्ना का पठार शामिल है इस मैदान के अंतर्गत। इस मैदान की, इस क्षेत्र की जलवायु समुद्र से दूर स्थित होने के कारण महाद्वीपीय प्रकार की है और यहाँ ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी और शीत ऋतु में अत्यधिक ठंड बनी रहती है। इस क्षेत्र में औसत वार्षिक वर्षा 75 सेंटीमीटर है। ये, ये वही क्षेत्र है जहाँ पर मध्य प्रदेश में सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है, जो कि 55 सेंटीमीटर है, जो कि भिंड जिले के गोहद में होती है। इस क्षेत्र में वर्षा बंगाल की खाड़ी और अरब सागर की दोनों शाखाओं से होती है। देखो कैसे याद रखना है, अब क्या-क्या चीजें याद रखनी है। सबसे पहले उत्तर का मैदान जो है ये किस किस क्षेत्र में आता है, तो बुंदेलखंड कवर करता है, मध्य भारत का पठार कवर करता है और रीवा पन्ना का पठार ये कवर करता है। इसके साथ ही साथ में यहाँ पर वर्षा कितनी होती है, तो लगभग 75 सेंटीमीटर जो है वो यहाँ पर वर्षा होती है। इसके बाद यहाँ पे जलवायु किस प्रकार की है, ठंडी में अधिक ठंडी और गर्मी में अधिक गर्म। देखिए देखिए गर्मी में अधिक गर्म और ठंडी में बहुत ठंडी कहाँ पर होती है, तो उत्तर के मैदान में, उत्तर का मैदान। देखिए जब आदमी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है गर्मी से तो उसके ऐसे पसीने पसीने निकलने लगते हैं, तो बहुत ज़्यादा अत्यधिक गर्मी। और ठंड की बात करें, जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तब लोग आग सेकते हैं, आग जलाते हैं, हाथ सेकते हैं अपने।
आगे चलते हैं हम दूसरा देखेंगे हम malwa ka pathar. malwa ka pathar जो है इस क्षेत्र में जलवायु सम जलवायु पाई जाती है या समशीतोष्ण जलवायु पाई जाती है। इस कारण गर्मियों में साधारण गर्मी और ठंड में साधारण ठंड बनी रहती है। इस क्षेत्र में सर्वाधिक गर्मी मई माह में पड़ती है और चीनी यात्री फाह्यान ने इसे विश्व की श्रेष्ठतम जलवायु में से एक जलवायु कहा है। मालवा वही क्षेत्र है जो कि इंदौर उज्जैन वाले क्षेत्र में लगता है। malwa ka pathar बहुत ज़्यादा फेमस है अपने उत्पादन के कारण, अपनी विशेषता के कारण। यहाँ पर झाबुआ जिले में एक आदिवासी गुड़िया बनाई जाती है जिसे जीआई टैग प्राप्त है। वहीं झाबुआ जिले के कड़कनाथ मुर्गे को भी जीआई टैग प्राप्त है। इंदौर की बात कर ले तो मध्य प्रदेश की वाणिज्यिक राजधानी, मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर को कहा जाता है। इंदौर में एक एमवाई हॉस्पिटल है जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है। देखिए ये है साधारण ठंड। जब साधारण ठंड होती है तब व्यक्ति इस प्रकार से ठंड को एंजॉय करता है, लेकिन जैसे ही ज़्यादा गर्मी पड़ने लगती है तो वो आग जला के हाथ सेकना शुरू कर देता है, बहुत परेशान हो जाता है। तो साधारण गर्मी और साधारण ठंडी कहाँ पे? मालवा के क्षेत्र में पड़ती है। किस प्रकार की जलवायु है वहाँ की? तो समशीतोष्ण प्रकार की जलवायु है। विंध्य पर्वत श्रृंखला, इस पर्वतीय क्षेत्र में सम जलवायु पाई जाती है। ग्रीष्म ऋतु में साधारण गर्मी और शीत ऋतु में साधारण ठंड होती है, बिल्कुल मालवा के पठार की तरह ही। यहाँ अधिकतम तापमान मई में और न्यूनतम तापमान दिसंबर जिले दिसंबर में होता है, माह में दिसंबर माह में होता है। पचमढ़ी और अमरकंटक इसी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं और इस कारण इसे स्वास्थ्यवर्धक क्षेत्र भी कहते हैं। देखिए कैसे याद रखना है। विंध्य पहाड़ जो है या विंध्य पर्वत श्रृंखला जो है, इस पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत ही पचमढ़ी और अमरकंटक जैसे क्षेत्र आते हैं। आप बोलेंगे मैम ये दोनों तो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला में आते हैं। बिल्कुल सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत ही आते हैं, लेकिन जब हम जलवायु की बात कर रहे हैं तो हम इसके अंदर रखेंगे विंध्य पर्वत श्रृंखला की जलवायु के अंतर्गत उसको रखेंगे हम। वही बात कर लेते हैं यहाँ पर किस प्रकार की जलवायु होती है। तो गर्मी में साधारण गर्म और शीत में साधारण ठंडी, मतलब सेम टू सेम मालवा जलवायु के जैसे, सेम टू सेम है, इसलिए मैंने सेम फोटो रखी है। नर्मदा घाटी क्षेत्र या फिर नर्मदा सोन घाटी क्षेत्र, इस क्षेत्र में ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी और शीत ऋतु में अत्यधिक ठंड रहती है। किस प्रकार से? जैसे कि हमने सबसे पहले देखा था उसी प्रकार से हमको यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है। उत्तर के मैदान में जैसे देखा था ना कि अत्यधिक गर्मी और अत्यधिक ठंड, तो वैसे ही यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्मी और शीत ऋतु में अत्यधिक ठंड रहती है। ऐसा इस कारण होता है क्योंकि यह क्षेत्र कर्क रेखा के समीप स्थित है। यहाँ वर्षा सामान्यतः 57 से लेके 142 सेंटीमीटर तक होती है। नोट, वर्ष 2013 में उज्जैन के डोंगरगढ़ में मध्य प्रदेश की पहली अत्याधुनिक वेधशाला का निर्माण किया गया है, जिसका नामकरण खगोल शास्त्री आचार्य वराहमिहिर के नाम पर किया गया है।
क्या याद रखना है? सबसे पहले तो नाम याद रख लीजिए, नर्मदा सोन घाटी क्षेत्र है। वर्षा कितनी होती है आपको याद रखना है, 47 से 142 तक, सॉरी 57 से 142 सेंटीमीटर तक यहाँ पर वर्षा होती है। इसके अलावा कौन सा क्षेत्र है तो नर्मदा और सोन घाटी वाला संपूर्ण क्षेत्र है। जलवायु कैसी है? गर्मी में अत्यधिक गर्म और ठंड में अत्यधिक साधारण ठंडी होती है। इसके अलावा आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि ये जो क्षेत्र है यहीं पर एक जिला है जिसका नाम है उज्जैन जिला। उज्जैन जिला जो है वो मालवा के अंतर्गत आता है और उज्जैन जिले में ही एक वेधशाला का निर्माण किया गया है जो कि प्रदेश की पहली अत्याधुनिक वेधशाला है और इसका नाम खगोल शास्त्री वराहमिहिर जी के नाम पर रखा गया और वराहमिहिर जी जो है इनका सीधा संबंध जो है वो उज्जैन जिले से है। अच्छा, ये क्षेत्र कर्क रेखा के एकदम समीप है, इस कारण से सूरज की रोशनी एकदम डायरेक्ट पड़ती है, तो इस वजह से यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी होती है। अब देखिए गर्मी बहुत ज़्यादा है लेकिन ठंड जो है वो अत्यधिक साधारण ठंड है। तो साधारण ठंड होती है यहाँ पे, तो इस वजह से लोग ऐसे मफलर वफलर लगा के घूमने जा सकते हैं क्योंकि ज़्यादा ठंड नहीं है, साधारण ठंड है। ऋतुएं, मध्य प्रदेश में ऋतु संबंधित आंकड़ों को एकत्र करने वाली वेधशाला इंदौर जिले में स्थित है और मध्य प्रदेश में मुख्यतः तीन ऋतुएं पाई जाती हैं। हमने पहले बात की थी ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और हो गया हमारा शीत ऋतु या फिर शरद ऋतु। ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु। सबसे पहले देखिए ग्रीष्म ऋतु को। प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु का प्रभाव मार्च से जून तक रहता है। इस अवधि में सूर्य की स्थिति उत्तरायण होने लगती है, जिससे तापमान में वृद्धि होने लगती है। राज्य का सबसे गर्म माह मई माह होता है और ग्रीष्म ऋतु को युवाला भी कहा जाता है। देखिए आप कैसे याद रखना है, ये देखिए गर्मी में ऐसी हालत हो जाती है लोगों की। ये देखिए ये मध्य प्रदेश है, क्योंकि मध्य प्रदेश जो है वो साढ़े तेईस डिग्री मध्य प्रदेश को एकदम बीच भाग से काटती है। वहीं सूरज जो है वो जीरो डिग्री पर खड़ा हुआ है। तो जब सूरज जो है वो उत्तरायण होगा, मतलब ऊपर की तरफ आगे बढ़ेगा, तो इसकी जो रोशनी है डायरेक्ट जो है वो मध्य प्रदेश में पड़ेगी, क्योंकि वो यहाँ आ जाएगा और डायरेक्ट फिर मध्य प्रदेश में इसकी रोशनी पड़ेगी। इस कारण से मध्य प्रदेश का सबसे गर्म माह जो होता है वो मई माह होता है। इस समय सूरज जो है वो उत्तरायण होने लगता है और ग्रीष्म ऋतु में मध्य प्रदेश को, मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु को युनाला भी कहा जाता है। अगली ऋतु की तरफ चलते हैं, वर्षा ऋतु। मध्य प्रदेश में दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगमन के समय 12 जून तक मध्य प्रदेश में दक्षिण पश्चिमी मानसून का आगमन होता है और वर्षा ऋतु का प्रारंभ भी हो जाता है। राज्य में वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून की दोनों शाखाओं से, अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी दोनों शाखाओं से होती है।
मध्य प्रदेश में दक्षिण पश्चिमी मानसून द्वारा सबसे अधिक वर्षा प्राप्त की जाती है। यहाँ सबसे अधिक वर्षा जुलाई और अगस्त माह में होती है। मध्य प्रदेश में वर्षा मध्य जून से लेकर अक्टूबर तक रहती है। इस प्रदेश में औसत वर्षा 112 सेंटीमीटर होती है और प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा जो है वो पचमढ़ी में होती है, जो कि होशंगाबाद जिले के अंतर्गत आता है। वहाँ पर 199 सेंटीमीटर वर्षा होती है और सबसे कम सबसे कम वर्षा की बात करेंगे तो भिंड जिले के गोहद में मध्य प्रदेश की सबसे कम वर्षा होती है। प्रदेश की भौतिक संरचना के स्वरूप के कारण यहाँ औसत वार्षिक वर्षा में स्थानीय भिन्नता पाई जाती है। मध्य प्रदेश में वर्षा ऋतु को चौमासा कहा जाता है। ग्रीष्म ऋतु को युनाला और वर्षा ऋतु को चौमासा। देखिए अब कैसे आपको याद रखना है, क्या-क्या चीजें याद रखनी है। सबसे पहले वर्षा ऋतु की बात कर लें तो आगमन कब होता है? वर्षा ऋतु का आगमन जून में हो जाता है। सबसे ज्यादा वर्षा कब होती है तो हम देख चुके हैं कि अगस्त माह में, अगस्त जुलाई माह में मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वर्षा होती है। कुल औसत वर्षा कितनी है तो 112 सेंटीमीटर कुल औसत वर्षा है। सबसे अत्यधिक वर्षा होती है 199 सेंटीमीटर जो कि पचमढ़ी में होती है होशंगाबाद जिले के अंतर्गत। सबसे कम होती है 55 सेंटीमीटर जो कि भिंड के गोहद में होती है। अब प्रदेश की संरचना के स्वरूप, सीधी सी बात है, एक ऐसा फ्लैट मध्य प्रदेश तो है नहीं कि वर्षा सब जगह एकदम इक्वल होगी, आगे पीछे है। इसके अलावा हम बहुत सारी बड़ी बड़ी पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं, तो इस वजह से वर्षा सामान्यतः बराबर नहीं हो पाती, भिन्न भिन्न आकार में होती है। मध्य प्रदेश में जो वर्षा है वो दोनों मानसूनों से होती है, मतलब अरब सागर की शाखा से भी होती है और बंगाल की खाड़ी से भी होती है। यह है वर्षा ऋतु। शीत ऋतु की बात करते हैं। मध्य प्रदेश में शीत ऋतु अक्टूबर से फरवरी तक रहती है और मध्य प्रदेश में ही नहीं, साथ ही साथ में पूरे भारत में भी। मध्य अक्टूबर में मानसून के लौटने के बाद भी वायु में आर्द्रता बनी रहती है। राज्य में सबसे अधिक ठंड दिसंबर माह में होती है। वहीं शीत ऋतु में मध्य प्रदेश के उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों के पश्चिमी विक्षोभ के कारण हल्की वर्षा होती है, जिसे मावठ कहा जाता है। मध्य प्रदेश में शीत ऋतु को सियाला भी कहा जाता है। यहाँ पे को आएगा। देखिए अब क्या पढ़ना है यहाँ पे। मध्य प्रदेश में ठंड जो है वो कब से कब तक रहती है? तो मध्य प्रदेश में जो ठंड है वो अक्टूबर से फरवरी तक रहती है। इसमें सबसे ज़्यादा ठंड किस माह में होती है? तो एक होती है दिसंबर माह में और दूसरी होती है हमारी जनवरी माह में।
अब इसके बाद जो है, जो शीत ऋतु है वह मध्य प्रदेश में क्या कहलाती है, तो सियाला भी कहलाती है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि जब ठंड होती है ना तो हल्की हल्की बूंदाबांदी होती है और उस बूंदाबांदी को जो हल्की हल्की बारिश होती है वायु में आर्द्रता होने के कारण उसे मावठ कहा जाता है। क्योंकि ये क्वेश्चन पूछ चुका है एक बार कि मावठ किसे कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि पश्चिमी विक्षोभ के कारण हल्की वर्षा होती है मध्य प्रदेश में ठंड के समय में और उसे ही मावठ कहा जाता है। यह है शीत ऋतु और ये आपको दिखाई देता है मध्य प्रदेश में देखने के लिए और ये बाहर अलग दूसरे देशों में या शहरों में दिखाई देता है। अब हमने madhyapradesh ki jalvayu को संपन्न कर लिया। ज़्यादा बड़ा चैप्टर था नहीं जलवायु का, बहुत छोटा था सा था, ज़्यादा डाटा नहीं था जलवायु का, इस कारण से ये वीडियो अभी यहाँ पर समाप्त करते हैं हम। नेक्स्ट हम जलवायु के एमसीक्यू कवर करेंगे और इसके बाद आगे अगली वीडियो में मिलते हैं। Okay, thank you so much.